कर्मफल दाता शक्तिशाली शनी महराज 2023 की शुरुवात में शनी का महराशी परिवर्तन 17 जन्वरी से शनी की चाल में बदलाव तीस साल बार कुम्भ में शनी का प्रवेश शनी की दृष्टी कहां लाभ हानी बहुचाएगी आने वाले ढाई वर्षों तक शनी क्या कुछ देंगे देखिए सिर्फ धर्म ज्यान पर नमस्कार, हरी दुआसे मैं कवतर आना अमेसा मजुदें अचारिय मेंग्शन मर्चिंग तने बार कवितारी सभी दर्शकों को साधर नमस्कार और यह लंबा समय है आने वाले ढाई वर्ष आप रोगों के लिए कैसे रहेंगे कुम राश्य वर्षों के लिए खास कर क्योंकि देखिए इन धाई वर्षों तक श्यनी कह यौनी बल्कि आपके घर में रहेंगे आपकी राश्य में ही मौजूद रहेंगे और ऐसे में जब श्यनी आपके उपर ही हो तो आने अले धाई वर्ष आपके कैसे भीतेंगे अगर आपके कुम राश्य वालों को जो पहली साड़े साथी होती है वो उनके लिए सबसे जारा टफ रहती है मेरा ऐसा experience है और शनी जब पहली राश्य को छोड़कर दूसरी राश्य में आते हैं तो वो समय इनका जादा बेतर रहता है आम तोर पर हमने देखा है कि शनी जब राश्य में आते हैं तो जादा परिशानी भड़ती है लेकिन कुम राश्य वालों के जब प्रथम भाव में शनी आएंगे निकिसाड़े साथी का दूसरा चरण जो है जो हमारा research है उसके हसाब से इनको काफी भेतर परेडाम आले कि कुछ परिशानिया भी आएंगी लेकिन अंतते जो है इनको सफलता मिल जाती है अब शनी देखिए जब आपके लगन भाव पर आते हैं तीसरी साथवी और दसवी दश्टी को पूर्ण रूप से प्रभावित करेंगे प्राकरम भाव वयवाइक स्थान बिजनस पा यह ग्रैसिती बनती है शनी की जब शनी लगन में बैठते हैं इस भाव पर दस्थी दे रहे हैं अब यह क्या फल देंगे यह अब हम आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं तो आगे बढ़ते हो जान लेते हैं कि किस तरह से सेहत आपकी कैसे रेके ने धाई वर्ष में और शनी अपनी राशी में बैठे में और साड़े साती का दोर है तो जारा गंबीर समस्या सेहत को लेके नहीं रहेगी बारवे भाव में शनी था तो परिशानियों में इजाफा हो रहा था लिकिन यहां आपकी सेहत में सुधार अब हो जाएगा सेहत पहले से दुरुस्त रहे है इसके लावा कोई बड़ा है आपको यहां नहीं रहने वाला है बस मेरी सलाई यह कि आपको क्या करना है कि लापरवाई ना करें आलस से इस समय त्याग दें तो आपके लिए बेतर है और योग का सारा लें तो और भी बेतर रहेगा संबंदों के मामले में रहेंगे कुंबराशिवालों के सबसे जादा यहीं संबल कर चलना है क्योंकि सब्तम दश्टी पर शनी देख रहे हैं यहां आपको व्यवाईक जिवन के स्वस्ट को शनी प्रभावित कर सकते हैं तो आपको उनकी सिहत का ध्यान रखना है साथ- बयान ना दें कुछ ऐसी बात ना करें जो इनको ठेस पहुंचे क्योंकि लगन में शनी जो है वह कहना चाहिए कि उग्र सभाव हो जाता है व्यक्ति का या थोड़ा सा क्रोधी सभाव हो जाता है पुश्री से आपको बचना चाहिए व्यवाइक जीवन में मदरुता लाने का परियास करें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा कुछ परिस्थिती ऐसी बनेगी कि इस समय आप और आपके जीवन साथी के भी स्टाल में कभी कभी कम रहेगा या आप एक दूसरे को समय नहीं दे पाएंगे वह परिस्थिती वर्ष भी हो सकता है कि आप दोनों प्रोफाइल में हो बीजी हो या आपका कहीं दूसरे शहर में ट्रांसर हो जाएं या कहीं आप विदेश चले जाएं कुछ भी परिस्थिती इस तरह की बनेगी कि आने वारे धाई वर्षों में आप अपने परिवार को जीवन साथी को थोड़ा समय कम दे पाएंगे क्यों यहां पर सुख साधन भी बढ़ेंगे अब जो लोग उनके लिए जो शनी है वो काफी अच्छा लाब देगा विभा का योग भी बनाएगा संतान सुख की प्राप्ति भी होगी मान सम्मान की प्राप्ति जो लोग फिल्म लाइन बॉलिवूड से हैं पतरकारिता से हैं उन जीनियर डॉक्टर है राजनेता है उनको यह शनी जो है उच्छपद की प्राप्ति कराएंगे तो यहीं काम कारोबार में कोई समस्या नहीं रहेगी श्यतुर राश्य को जरूर शनी देख रहे हैं कभी-कभी अडचने यह आपके वरिष्ट अदिकारियों के साथ बॉस के विश्यार की शुरुबात करनी है या नहीं करनी है क्योंकि लगन में रहता है कभी-कभी कहना चीए कुछ गलत फैसले आपसे करवा सकते हैं इसलिए सोस समझ कर आगे बड़ें यानिकि जब भी कोई बड़ा फैसला लाइफ में हम करते हैं चाहे विभा करना हो नहीं कारी क आपने बताएं के काम कारोबार कैसा चलेगा कि बात करेंगे आर्थिक पक्ष के बारे में तो क्या लगता है कितनी दौलत मन यह बन पहेंगे इंड़ाई वर्ष में धनलाब कितना करा कराएंगे शनी देविन को देखिए धनलाब तो काफी अच्छा रहेगा क्योंकि धन भा सबसे पहले तो वानी पर सयम रखें सबसे बड़ी सला दूसरी सला यह कि प्रेम संबंधों में मजबूती लाएं सबसे प्यार से बात करें रिष्टों का मधूरता लाएं रिष्टे खराब होने से कुम्राशी वालों को बचाने चाहिए और किसी से व्यरत का वाद विवाद ना करें क्योंकि साड़े साथी का दूसरा चरण है शत्रू बारा ऐसे में कभी-कभी देखने को मिलती है शत्र स्मारिkt हैं शनी से जुडए हुपाए कि शनी से बारत करने से आप और विश्य शान्ती भी करा सकते हैं अगर आपको बहुत ज़रा स्ट्रेस है तो आपको क्या करना शनिवार के दिन पाँच बदाम और एक नारियल जटाओं वाला नारियल जो है वह बहते जल में दुपयार के समय परवाइद करें शे शनिवार यह आप कम से कम करेंगे तो आपको बड़ा लाब मिलेगा और शनी देव के कश्टों से मुक्ति मिल जाएंगी जो मेरा आपकी साड़े साती के दूसरा दोर में यह है कि सब चीज़े ठीक चल रही है बस थोड़ा सा आपको समल के चलना है थोड़ा सा कहना चीना कि हम देखकर आगे बढ़ेंगे तो हमें कोई ठोकर नहीं लगेगी बिल्कुल तो यह थे मिसा मैंग जी जिनसे मैंने जाना कि कुम राश्वी वालों के लिए आने वाले ये धाई वर्ष शनी की गिर्पा से शनी की देया से कैसे रहेंगे हम दोनों को दीजाज़त नमश्का